एक दिन ऐसा होता है जिस दिन जो कुछ भी करना हो बे धड़क कर सकते हो उसका पुन्य फल हज़ारो लाखो गुना प्राप्त हो जो है पुलेरा दूच का जो मान लो कोई वेपार आप कर रहे हो और कोई वेपार ऐसा है या पी शरीर में ऐसा कोई रोग हो गया कि दीरे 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 शरीर गलता ही जा रहा है कहीं शुगर पकड़ रही कहीं बीपी पकड़ रहा है कहीं किट्नी कहीं लीवर गरबड कर रहा है कहीं नेत्रों से परेशान कहीं श्रबन शक्ति से परिषान कहीं घुटने से कहीं कमर से कहीं आख पेर से तो इस तरह के तकलीप कर चाली हुए आपको सबसे पहले वेपार के लिए कि आपका अगर वेपार नहीं चल रहा है बहुत खश्ट प्रदि बहुत ज्यादा तकलीप में और वेपार ठीक चली नहीं गाएं सारे उपाय करकर देख लिए सब तरह से हतास हो गए तो एक फुले रदूज का कर लें अमर बेल के साथ तुकड साथ कमल गटे गाए का दूद बेल पत्री साथ शमी के पत्र साथ माराज बेल पत्री के पेड़ के नीचे शंकर भगवान के शिवलिंग का निर्मान करना है और शंकर भगवान के शिवलिंग का निर्मान करकर उसकी पूजन करना है जैसी पूजन की ठाली आप लगा कर लेकर जाते हो वैसे की वैसे लेकर जाते है आपको और शंकर भगवान का पूजन करकर घी का दिया लगा कर पूरा आनंद में पूजन इस्मरण करकर जो वस्तु में आपको बताई ये सारी वस्तु में संकर भगवान पर समर्पित कर दो पून चीज़ दिया जब तक अभी सर्जन ना हो जाए दिया ठंडा ना हो जाए तब तक वहीं बेठी है दिया में उतना घी डाली है जितनी दिर आप पूजन कर लें बेठें उसके बाद में बाबा के ऊपर चड़ी हुई कमल गटा और अमर बिल का तुकड़ा उठा कर लिया ही है ये केवल पुलेरा दूज के दिन का है इसके सिवाए नहीं कर सकते इसको ठीक है और बाबा का शिवलिंग विसर्जन कर दीजी उसको लेकर पर ध्यान देना पहले संकर का शिवलिंग विसर्जन करना फिर वस्तु को लेकर घर में आना अमर बिल का तुकड़ा और कमल गट्टा ये आपको घर पर लेकर आना है वेपार वाली जगह में कहीं पर भी उसको लाल वस्तर के अंतरगत भागवान संकर कुबेर भंडारी का नाम लेकर कुबरिश्वर महादेव का इस्मर्ण करकर कुबेर भंडारी का नाम लेकर उस संकर्गी का नाम लेकर और किसी भी जगह अपने अलमारी में तिजोरी में बरकतिस्तान पर दुकान में वेवसाय में गुल्लक में जहां मर्जी पड़े एक जगह पर उसको अरक देना मात्र धाई महिना इनतजार करिये अगर आपको लाब ना मिले तो उठा कर भी सर्जन कर दें पर धाई महिने के अंदर बाबा कुबेर भंडारी धीरे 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 वेपार में उम्नती देना प्रारम कर देता है कुछ नई राहें भोले नाथ बनाना कुछ चीज़ होता का यह प्रादम कड़ा और प्रादम करें का किुछ एप फुलेरादूच के एक इविदेधा के लिए फुलेरा दूज ते टीस कोटी देविदेधाउं का ईक उस्सव है प्रछाब्स ने जिसको शत्रीन में हब बहुत जादा रोग घेर रहे हैं और शरीर ठीक नहीं है हास्पिटिल डॉक्टर 24 गंटे चल रहे हर दो दिन में पंदा दिन में आठ दिन में उसके लिए भी वर्णन किया गया कि भगवान संकर का अनमोधन करने के लिए एक लोटा पानी कलस में जल जल के अंदर दूद के साथ में शहद शहद लेकर भगवान संकर के मंदिर में थोड़ा सा जल समर्पित करकर थोड़ा नंदिश्वर को चड़ा कर थोड़ा सा जल बेलपत्री के पेड़ के नीचे हाथ में ले लेकर सीचन करना एक चड़ाने वाली बात अलग हो जाती है, एक सीचन करने वाली बात अलग हो जाती है, तो बेलपत्री के पेड़ के नीचे, शहद का जल, भगवान संकर के इस्मर्ण का, जो व्यक्ति को रोग बहुत गेरा हुआ हो, वो सीचन करे, धीरे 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 धीरे, रोग से मुक्त हो जाएगा है रुक सुरूब